हेलो, नमस्कार, जय हिंद। आप देख रहे हैं science teacher B R YouTube channel और मेरा नाम है बी आर कपूर. तो दोस्तों, मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको N A S national achievement survey जो है 2021 में होगा, उसकी तैयारी करा रहा हूँ। और ये कक्षा आठ की वीडियो है, विज्ञान विषय है इसमें। इससे पहले मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, यदि आपने नहीं देखी तो इसी चैनल पे आपको वो वीडियो मिल जाएगी, तो देख लीजिएगा। ठीक है, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे लाइक कर दीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी के बटन को दबाइए और अपने दोस्तों को इस वीडियो को शेयर कीजिए। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन, इसमें हम 38 क्वेश्चन इससे पहले वीडियो में कर चुके हैं। आगे चलते हैं 39 क्वेश्चन पे। तो इसमें है जैसे घरों के में तांबे के लोटे की चमक कुछ दिनों में कम हो जाती है, तो इसका क्या कारण है? तो इसका कारण है क्योंकि तांबा जो है धातु है, तो धातु नमी और वायु के संपर्क में आके काली हो जाती है, तो इसलिए वो अभिक्रिया कर देती है, तो इसका द भाग आंसर आएगा। फिर चालीसवां क्वेश्चन है फोर्टी, सोडियम धातु से निर्मित यौगिक नहीं है। अब सोडियम धातु जो होती है नमक में भी होती है, धावन सोडे में भी होती है, खाने का सोडा यानी मीठे सोडे में भी होता है सोडियम, लेकिन चूने के पत्थर में सोडियम नहीं होता, तो इसका आंसर आ जाएगा ये चूने का पत्थर। फिर है फोर्टी वन क्वेश्चन, ऐसे पदार्थ जिनकी आकृति आयतन निश्चित होते हैं उन्हें ठोस पदार्थ कहते हैं। ठीक है, ठोस पदार्थ का आयतन और आकृति चेंज नहीं होती। द्रव का की आकृति चेंज होती है, ठीक है, लेकिन आयतन चेंज हो सकता है। ठीक है, आयतन चेंज नहीं होता, सॉरी, आकृति चेंज हो सकती है, लेकिन इसमें गैस जो है, गैस की आकृति भी चेंज होती है, आयतन भी चेंज होता है, तो इसमें ठोस आंसर आपका 41 का। फिर है 42 क्वेश्चन, निम्न में से मिश्र धातु कौन सी है? निम्न में से मिश्र धातु का नाम, सोना जो है ये धातु है, चांदी भी धातु है, तांबा भी धातु है, लेकिन जो पीतल है वो मिश्र धातु है।
और ये पीतल जो होता है तांबे और जिंक के को मिला के बनाया जाता है पीतल। तो ये मिश्र धातु है। मिश्र धातु से कहते हैं जिसमें दो या दो से अधिक धातुएं मिली हों। फिर 43 है, मुकेश को सर्दी के मौसम में मक्का के ढोकले बहुत पसंद है। मक्का किस प्रकार की फसल है? तो मक्का जो होती है वो खरीफ की फसल है, क्योंकि ये वर्षा ऋतु में उगाई जाती है। ठीक है, तो इसे खरीफ की फसल कहेंगे। फिर 44 क्वेश्चन है, राधा गेहूं की फसल बोने के कुछ दिनों बाद अनावश्यक पौधों को उखाड़ कर फेंकती है, तो वह ऐसा क्यों करती है? क्योंकि जो ये अनावश्यक पौधे होते हैं ना, जो फसलों में उगाते हैं, इन्हें हम खरपतवार कहते हैं। और अगर हम इसको ना निकालें तो ये गेहूं में जो भी हम पोषक तत्व डालते हैं फसलों में, तो वो इनके को ख़त्म कर देते हैं। तो इसलिए गेहूं के पौधों को पर्याप्त पोषक तत्व मिले, इसलिए हमें खरपतवार को बाहर निकालना होता है। 45 क्वेश्चन है, तो इसमें है निम्न में से रबी की फसल का सही युग्म कौन सा है? रबी की फसल कौन सी है? मटर और सरसों जो है रबी की फसल है इसमें। फिर है 46, पालक की सब्जी के में पौधे के किस भाग का उपयोग करते हैं? तो पालक के हम पत्ते खाते हैं, पत्ते का उपयोग करते हैं। 47 है, निम्न में से कौन सा स्वपोषी पादप है? स्वपोषी जी पादप वो होते हैं जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। तो जितने भी पेड़ पौधे हैं वो पादप हैं, बरगद भी पेड़ है वो स्वयं पोषी है। लेकिन अमरबेल जो है, मयूकर है, ड्रॉसेरा है, ये विषम पोषी हैं, ये अपना भोजन दूसरों से प्राप्त करते हैं। फिर है 48, प्रकाश संश्लेषण क्रिया के लिए आवश्यक तत्व जो है क्लोरोफिल भी चाहिए, प्रकाश भी चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड गैस CO2 भी चाहिए। तो इसमें उपरोक्त सभी आ जाएगा आपका आंसर। ठीक है, फिर उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, गोबर पर लगने वाला छत्रक किस प्रकार का पादप है? 49 जो क्वेश्चन है इसका आंसर आपके पास है मृत जीवी होते हैं ये। छत्रक जो होते हैं, छतरी बोलते हैं जिसे, या खुम्ब बोलते हैं, मशरूम बोलते हैं, ये मृत जीवी होते हैं, ये गली सड़ी चीज़ों को अपना भोजन बनाते हैं। फिर है 50 क्वेश्चन, कीट भक्षी पादपों का सही युग्म पहचानिए। तो इसमें ए, ए जो है पहला भाग है, ड्रोसेरा और घटपर्णी जो हैं ऐसे पादप हैं, ऐसे पौधे हैं जो कीड़े मकोड़ों को खाते हैं, उसे ड्रोसेरा और घटपर्णी है।
51 सहतूत किस प्रकार का फल है? तो सहतूत जो होता है संग्रहित फल है, ठीक है, तो ये आपका आंसर आ जाएगा 51 में। फिर आपके पास है टेमू, टेमीफ्लू, टेमी फ्लू नामक दवाई किस रोग के उपचार में दी जाती है? तो ये फ्लू की दवाई है, स्वाइन फ्लू के इलाज में ये दी जाती है टेमी फ्लू, ठीक है। फिर उसके बाद है सर्दी खांसी जुकाम में आपने मुंह पर खांसते समय रुमाल रखने को क्यों कहा जाता है? ठीक है, अब तो ये कहते हैं कि जिसको सर्दी जुकाम खांसी है या सभी व्यक्ति हैं जो वो मुंह को ढक के रखें, मास्क लगा के रखें, क्योंकि ये संक्रामक रोग हैं, ये एक व्यक्ति से दूसरी व्यक्ति को रोग लग सकते हैं। जैसे कोरोना वायरस जो है वो भी संक्रामक रोग है, कोरोना भी संक्रामक रोग है। टूथपेस्ट बनाने में किस सूक्ष्म जीव का उपयोग किया जाता है? तो ये है जेंथोमोनास कैम्पेस्ट्रिस, ठीक है, तो यह भाग इसका आंसर है। फिर है पाँच पचपन है, तालाबों के किनारे हरे रंग की फिसलनदार काई हो जाती है, ये होती है शैवाल। शैवाल बोलते हैं काई को, जो पानी में काई हो जाती है ना उसे शैवाल कहते हैं। फिर दस्त लगने पर डॉक्टर ओ आर एस घोल देता है, तो ओ आर एस का पूरा नाम है, ए भाग में है जो oral rehydration solution, oral rehydration solution जो पानी की कमी को दूर करता है। फिर है भारत का प्रथम कृत्रिम उपग्रह कौन सा है? ठीक है, तो ये है आर्यभट्ट, सबसे पहला कृत्रिम उपग्रह है जो भारत ने छोड़ा था आकाश में या इसमें अंतरिक्ष में, ये आर्यभट्ट है। फिर है दही जमाने की क्रिया में सूक्ष्म जीव कौन सा उपयोगी है? तो वो है लैक्टोबैसिलस, लैक्टोबैसिलस दूध में होता है ये और दही में भी पाया जाता है। फिर है सानू को नींबू की शिकंजवी पीने से कौन सा विटामिन मिला? तो जो कोई भी खट्टी चीज़ जब हम खाएंगे या पिएंगे तो उससे विटामिन सी मिलता है, विटामिन सी मिलेगा। फिर साठवां क्वेश्चन है, प्रसून के पैरों की हड्डियां मुड़ गई, घुटने पास पास आ गए, तो उसमें कौन से विटामिन की कमी है? तो वो विटामिन डी की कमी उसके शरीर में हो गई और उसे रिकेट्स रोग हो गया। विटामिन डी की कमी से रिकेट्स रोग होता है, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है, बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है और ए की कमी से रतौंधी रोग होता है। फिर उसके बाद 61 क्वेश्चन है, खून की कमी को पूरा करने के निम्नलिखित कौन सा भोज्य पदार्थों का समूह सही है?
तो खून की कमी तो मुख्य रूप से वही पालक से, चुकंदर और अनार से हमारे को खून मिलता है, ठीक है, इनमें आयरन होता है अधिक, ठीक है। फिर उसके बाद है आपके पास 62 क्वेश्चन, निम्न खाद्य श्रृंखला में द्वितीय उपयोग उपभोक्ता का चयन कीजिए। तो प्रथम उत-, उत्पादक जो होते हैं पेड़ पौधे होते हैं, वही खाद्य श्रृंखला जब भी बनाते हैं सबसे पहले उत्पादक होते हैं पेड़ पौधे जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। फिर प्राथमिक उपभोक्ता में आते हैं शाकाहारी जीव जो पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन खाते हैं, जैसे चूहा है। फिर है द्वितीयक उपयोग उपभोक्ता मांसाहारी आते हैं, जैसे सांप जो है चूहे को खाता है तो इसमें सांप आ जाएगा, ठीक है, तो सांप आएगा। और तृतीयक उपभोक्ता है सर्वोच्च मांसाहारी जिसे बोलते हैं, और ये चील है, चील जो मांसाहारी है वो भी खाती है, जैसे चील सांप को खा लेती है। फिर है अगला क्वेश्चन आपके पास 63 क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 63। तो इसमें है जलती हुई मोमबत्ती, तो क्वेश्चन है जलती हुई मोमबत्ती को कांच के जार से ढकने पर मोमबत्ती बुझ जाती है, इसका क्या कारण है? क्योंकि जार के अंदर जो ऑक्सीजन होती है, जब तक तो ऑक्सीजन होती है तब तक तो मोमबत्ती जलती रहती है, लेकिन जब जार के अंदर ऑक्सीजन खत्म हो जाती है तो वो बुझ जाती है, ठीक है। फिर उसके बाद है चौंसठवां है, सर्दी की रातों में बंद कमरे में अंगीठी जलाकर सोने से व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, ठीक है। यदि बंद कमरे में हम अगर आग जला के रखते हैं तो उससे जो प्रदूषण होता है उससे व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। तो ये जो होती है कार्बन मोनोऑक्साइड गैस बनने के कारण होती है, ठीक है, तो उसकी वजह से व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। तो इसलिए कभी भी बंद कमरे में अंगीठी जलाकर ना सोएं। फिर है सिक्सटी फाइव क्वेश्चन, पैंसठवां क्वेश्चन है, घरों में खाद्य पदार्थों के परिरक्षण के लिए सामान्य उपयोग करते हैं। तो परिरक्षण के लिए जो खाद्य पदार्थ हैं उनमें अगर हम नमक लगा के रखें तो वो लंबे समय तक सही रहते हैं, ठीक है। तो या नमक और या चीनी दोनों हम खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए इनका उपयोग करते हैं। फिर उसके बाद है आपके पास 66 क्वेश्चन नंबर, समान आयतन वाले डिब्बों में भरे निम्न पदार्थों में से किसका द्रव्यमान अधिक होगा? ठीक है, तो रुई, रेत, लकड़ी का बुरादा या पानी। तो सबसे अधिक जो है तो जो रेत है, रेत का द्रव्यमान सबसे अधिक होगा, ठीक है, यदि समान आयतन वाले डिब्बे में भरा हो। फिर 67 क्वेश्चन है, तो इसमें देखिए पूजा जब तालाब में पत्थर व लकड़ी को एक साथ फेंकती है तो पत्थर पानी में डूब जाता है, लेकिन लकड़ी पानी पर तैरती है। इसका क्या कारण है? क्योंकि लकड़ी का घनत्व जो होता है, पत्थर का घनत्व, सॉरी इसमें सह भाग जो है ये देख लेते हैं। पत्थर का घनत्व पानी से अधिक है इसलिए वो पानी में डूब जाता है, लेकिन लकड़ी का घनत्व पानी से कम है तो इसलिए वो तैरती है। यानी जिस वस्तु का घनत्व पानी के घनत्व से कम होता है तो वो पानी पर तैरता है, इसलिए लकड़ी तैरती है। फिर उसके बाद है आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन, दही से मक्खन निकालने के लिए किस पृथक्करण विधि का उपयोग करते हैं? तो उसे हम बोलते हैं अपकेंद्रण बल। अपकेंद्रण विधि होती है जो जब दूध में या दही में हम मंधानी लगाते हैं तो उससे मक्खन अलग हो जाता है, उस विधि को अपकेंद्रण बल, अपकेंद्रण विधि कहते हैं। फिर 69 है, कचरे के ढेर में से लोहे के टुकड़ों को अलग करने की किस विधि क्या करेंगे? तो कचरे में से लोहे को अलग करने के लिए हम चुंबकीय पृथक्करण विधि का उपयोग करेंगे। चुंबक के द्वारा जब हम कचरे के ढेर के ऊपर से चुंबक को गुजारेंगे तो जो लोहे के टुकड़े उसमें पड़े होंगे कहीं भी, वो चुंबक के साथ चिपक जाते हैं और उनको हम अलग कर लेते हैं। ठीक है, तो ये लोहे को कचरे से अलग करने की विधि है चुंबकीय पृथक्करण विधि। घरों में एयर कंडीशनरों और रेफ्रिजरेटरों में भरी जाने वाली गैस जो ओजोन परत को क्षति पहुंचाती है वो होती है C F C. C F C gas होती है क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस। ठीक है, ये एसी में, फ्रिज में, इनमें भरी जाती है। फिर और ये ओजोन परत को क्षति पहुंचाती है। फिर है प्रसिद्ध स्मारक ताजमहल के क्षेत्र में मोटर वाहनों में सीसा रहित पेट्रोल का उपयोग किया जाता है। इसका क्या कारण है? क्योंकि जो ताजमहल है तो इसमें जो फोर्टी सेवन, सेवेंटी वन क्वेश्चन है, तो जहाँ ताजमहल है आगरा में, तो वहाँ पे हम वाहनों में ऐसे पेट्रोल का प्रयोग करते हैं जिसमें शीशा या कांच में नहीं होता, क्योंकि ज़्यादातर पेट्रोल में कांच मिक्स होता है, ठीक है, और उसकी वजह से प्रदूषण अधिक होता है, इसलिए प्रदूषण कम करने के लिए, ठीक है, ताजमहल को संक्षारित यानी खराब होने से बचाने के लिए, श्वास संबंधी रोगों से बचने के लिए, यानी तीनों इसमें आंसर आ जाएंगे। तो तीनों सही है, तो उपयुक्त सभी इसका आंसर आ जाएगा। फिर है फोर्टी सेवेंटी टू, पर्यावरणीय प्रदूषण के कारण पृथ्वी के तापमान में निरंतर वृद्धि किस नाम से जानी जाती है? तो पृथ्वी के तापमान में जो वृद्धि हो रही है उसे विश्व उष्मन कहते हैं। विश्व का मतलब पृथ्वी, उष्मन का मतलब गर्मी, यानी पृथ्वी पर तापमान बढ़ता जा रहा है जिसे विश्व उष्मन कहते हैं। फिर उसके बाद है सेवेंटी थ्री तिहत्तर क्वेश्चन, अम्ल वर्षा एक प्रकार का वायु प्रदूषक है जो कि दो तत्वों के ऑक्साइड के वातावरण की नमी के संपर्क में आने से होता है। तो वो होता है, तो वो है आपके पास सल्फर और नाइट्रोजन। एस होता है सल्फर, एन होता है नाइट्रोजन, ठीक है, ये वायु प्रदूषक होते हैं। तो ये दोनों क्या, इनके ऑक्साइड जो होते हैं वायु प्रदूषक होते हैं, वायु प्रदूषण फैलाते हैं और अम्लीय वर्षा का कारण बनते हैं ये सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राईऑक्साइड या नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक है, ये अम्लीय वर्षा का कारण बनते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो आप इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यदि नहीं किया, घंटी के बटन को दबाइए और अपने दोस्तों के पास इसे शेयर कीजिए। और अगर यदि आप टीचर हैं तो बच्चों के ग्रुप में ज़रूर शेयर कीजिए इसे, ताकि वो इसका फ़ायदा उठा सकें, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही कराऊंगा, फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आपको धन्यवाद। जय हिंद।